The ultimate Indian में आप सभी को अभिषेक सरकार का नमस्कार। तो दोस्तों, आज हम बहुत ही स्पेशल डेटा लेके आने वाले हैं आप तक। जो लोग हमारे सब्सक्राइबर्स बाइक्स के शौकीन है, ये वीडियो उनके लिए है, क्योंकि आज मैं बताने वाला हूँ कि 2022 तक, दिसंबर 2022 तक top 10 इंडिया में कौन सी बाइक्स रही सेल्स के हिसाब से, top 10 कौन सी बाइक्स की सबसे ज़्यादा सेल्स हुई है। और दोस्तों, मैं ये भी बताऊंगा कि दुनिया की top 10 बाइक कंपनी सेल के हिसाब से 2022 में कौन सी रही। तो सबसे पहले इंडिया की बात करते हैं कि इंडिया में कौन सी बाइक्स सबसे ज़्यादा सेल हुई। नंबर 10 पे रही होंडा यूनिकॉर्न। होंडा यूनिकॉर्न 2022 में 17,335 यूनिट्स बिके हैं इनके। नंबर 9 पे है royal enfield क्लासिक 350, इसके 20,682 यूनिट सेल हुए हैं। नंबर 8 पे है टीवीएस अपाचे, अपाचे के 22,181 यूनिट सेल हुए थे। नंबर 7 पे है बजाज प्लैटिना, बजाज प्लैटिना के 17,336 यूनिट सेल हुए थे। नंबर 6 पे है हीरो ग्लैमर, हीरो ग्लैमर के 28,363 यूनिट सेल हुए थे। 5 पे है टीवीएस जुपिटर, ये एकमात्र स्कूटी है हमारे top 10 के लिस्ट में। टीवीएस जुपिटर के 36,157 यूनिट सेल हुए थे। नंबर 4 पे है बजाज पल्सर, बजाज पल्सर के 74,768 यूनिट सेल हुए थे। नंबर 3 पे है होंडा सीबी शाइन, इसके 87,760 यूनिट सेल हुए थे। नंबर 2 पे है हीरो एच एफ डिलक्स, इसके 1,07,755 यूनिट सेल हुए थे। और नंबर 1 पे है हीरो स्प्लेंडर, स्प्लेंडर के 2,25,443 यूनिट सेल हुए हैं। मतलब आप इस डेटा से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इंडिया में सस्ता और फ्यूल एफिशिएंसी के ऊपर लोग ज़्यादा फोकस करते हैं। अगर दोस्तों साल 2022 में वर्ल्ड की top 10 बाइक कंपनी सेल के हिसाब से देखा जाए तो नंबर 10 पे है किमको। किमको एक ताइवानी कंपनी है। इसके 2022 में 3.5 मिलियन यूनिट सेल हुए थे, जो कि 6.5% मार्केट शेयर है। नंबर 9 पे है लिफान। लिफान एक चाइनीज कंपनी है, इसके 4.5 मिलियन यूनिट सेल हुए थे और 8.2% इसका मार्केट शेयर है। नंबर 8 पे है पियागियो। पियागियो एक इटालियन कंपनी है और इसके 5.5 मिलियन यूनिट सेल हुए थे, इसका मार्केट शेयर 9.9% है पूरे वर्ल्ड में। नंबर 7 पे है यामाहा। यामाहा एक जापानीज कंपनी है और इसके 6.5 मिलियन यूनिट सेल हुए थे 2022 में, इसका मार्केट शेयर है 11.6%। नंबर 6 पे अपनी इंडिया की कंपनी है टीवीएस मोटर कंपनी। टीवीएस के 7.5 मिलियन यूनिट सेल हुए थे और 13.3% इसका मार्केट शेयर है। नंबर 5 पे भी एक इंडियन कंपनी है बजाज ऑटो। बजाज के 8.5 मिलियन यूनिट सेल हुए थे, 15% इसका मार्केट शेयर है। नंबर 4 पे है सुजुकी। सुजुकी के 9.5 मिलियन यूनिट सेल हुए थे, इसका मार्केट शेयर है 16.7%।
नंबर तीन पे है यादिया। यादिया एक चाइनीज़ कंपनी है, इसके 10.5 मिलियन यूनिट सेल हुए थे, 18.3 परसेंट इनका मार्केट शेयर है। नंबर टू पे हमारी इंडियन कंपनी है हीरो मोटोकॉर्प। हीरो मोटोकॉर्प के 13.5 मिलियन यूनिट सेल हुए थे 2022 में और 22.4 परसेंट इनका मार्केट शेयर है। नंबर वन बाइक कंपनी है पूरे वर्ल्ड में 2022 में होंडा। होंडा के 17.5 मिलियन यूनिट सेल हुए थे। होंडा एक जापानीज कंपनी है, इसका मार्केट शेयर है 29.1 परसेंट। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ इस वीडियो से काफ़ी कुछ नॉलेज मिला होगा बाइक्स के विषय में। ऐसे ही हर एक चीज़ का top 10 लेके आते रहते हैं हम, तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को। जय हिंद।